गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है रविवार अर्थात संडे। संडे के दिन होता है फंडे, है ना, कुछ अलग, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। आज हम आपको ऐसा उपाय बताने वाले हैं, ऐसा तरीका बताने वाले हैं कि आप मनी प्लांट जैसे पौधों से घर बैठे पैसे कमा सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल, आपको सुन के बहुत अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन बिल्कुल पैसे कमा सकते हैं और वो थोड़े नहीं, लाखों में कमा सकते हैं। चलिए पूरा दिखाते हैं। कुछ पौधों के बारे में बात करेंगे, उसके पहले हम आपको दो मिनट कुछ पॉल्यूशन के बारे में बताएंगे। अगर आपको नहीं अच्छा लगता है तो आप वीडियो को दो मिनट आगे स्किप करके देखिए, दो मिनट वीडियो को भगा करके देखिएगा, लेकिन पूरा देखिएगा। हमारे पास इस समय जो प्लांट्स हैं उन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं। मली प्लांट्स जिसे बोलते हैं, मनी प्लांट्स हर घर में लगभग मिल जाते हैं। गोल्डन पोथोस हैं और गुलदाउदी। ये पौधे घर बैठे आपको लाखों कमाने का मौका देंगे। जी हाँ, कैसे देंगे, कैसे आप कमा सकते हैं पैसे, पैसे रुपए, धन, वो सब हम आपको बताएंगे, लेकिन वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप नहीं करिएगा। इन पौधों से आप परिचित हैं, अक्सर ये पौधे सभी के घर में मिल भी जाएंगे, लेकिन क्या करना है, कैसे क्या करना है, वो सब हम आपको दिखाएंगे। आप जानते होंगे कितनी भी सक्षम फैमिली है या पुअर फैमिली है, किसी भी तरह की है, आप लोग हर साल लाखों रुपए की दवा कराते होंगे, है ना। अक्सर लोग बीमार पड़ जाते हैं, चाहे छोटी बीमारी हो बड़ी बीमारी हो, कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। तो उनमें जाने वाले पैसे अगर आप बचा लें तो एक प्रकार से पैसे कमाने ही तो हुआ ना। जी बिल्कुल। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, दो मिनट अगर आपको ना अच्छा लगे तो स्किप कर दीजिएगा, ठीक है, ओके। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज है संडे और संडे को हम आपके लिए लाते हैं बहुत ही कुछ हटके और कुछ अति आवश्यक और महत्वपूर्ण वीडियो। तो ध्यान से देखिएगा। आजकल भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में आप देख रहे हैं कि लोगों के पास समय नहीं है और लोग कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा विकास करना चाहते हैं, और इन्हीं बातों को देखते हुए वे कुछ ऐसे मुद्दों को अनदेखा कर दे रहे हैं जो कि हमारे ही मानव जीवन के लिए बहुत ही मुश्किल भरा समय पैदा करने वाले हैं। यूपी ही नहीं, इंडिया का एक प्रकार से कहें तो सबसे ज़्यादा विकसित जगह यानी कि नोएडा और ग्रेटर नोएडा की अगर बात करें तो वहाँ पर प्रदूषण का स्तर इतना बढ़ चुका है कि आप वहाँ पर अच्छे से जी नहीं सकते हैं और आप ज़्यादा इससे खुद परिचित हैं। ए क्यू आई यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स, इसकी हालत इतनी ख़राब हो चुकी है, इतना बढ़ चुका है कि जितना होना नहीं चाहिए। 1600 प्लस हरियाणा के जींद ज़िले में नवंबर महीने में रिकॉर्ड हो चुका है ए क्यू आई, जबकि आपको बता दें कि ये 50 प्लस यानी कि 60 के ऊपर जाने पर ये स्वास्थ्य के लिए हानिकारक माना जाता है। क्या होता है ए क्यू आई? इसका मतलब होता है, हम थोड़ा शार्ट में बता दें आपको, ध्यान से देखिएगा, उसके बाद हम आपको टॉपिक वाली बात दिखाने वाले हैं जो हमने थंबनेल में दिखाया है। कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो आप घर में लगाते हैं लेकिन उनका मतलब आपको नहीं पता होता है। तो ये जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है ये अन्य देशों में या दूसरी जगह जो है बहुत कम है, नॉर्मल है पचास साठ, बहुत ज़्यादा तो सत्तर, लेकिन इंडिया में इतना ज़्यादा क्यों है? जो गाड़ियाँ चलती हैं, वाहन चलते हैं, उनसे निकलने वाले धुएँ और उनके टायरों से उड़ने वाले धूल, और इतना ही नहीं, जहाँ पर कहीं निर्माण कार्य होता है, जैसे कहीं घर बन रहा है या कहीं खुदाई हो रही है, वहाँ से भी बहुत सारे धूल उड़ते हैं। और कुछ लोग कूड़ा करकट जलाते हैं, कुछ जगह कोयले वगैरह जलाए जाते हैं, वहाँ से निकलने वाला धुआँ। और आप जानते हैं कि ट्रेन में भी बहुत सारे धुआँ निकलते हैं, इतना डीजल से चलने वाली ट्रेनों में, ये सब मिल करके ये पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन को क्रिएट करते हैं। इन्हीं सब मिला करके होते हैं। और इनसे होता क्या है, सांस लेने में दिक्कत, ऑक्सीजन की कमी, कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य विषैली गैसों की अधिकता, जिनके कारण लोगों की जो एवरेज आयु है जो साठ से पैंसठ साल होती थी, अब वो घट करके पचास से पचपन होने वाली है। और कुछ दिन बाद आने वाले दिनों में तीस से पैंतीस हो जाए, कुछ कहा नहीं जा सकता। मतलब कि जो हमारे पूर्वज पहले सौ एक सौ बीस साल जीते थे, अब आने वाले समय में लोग तीस से पैंतीस साल जिएंगे। इसका कारण ये अंधाधुंध विकास और प्राकृतिक संसाधनों का अनदेखा करना है। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं उन पौधों के बारे में जिनको आप अपने घर में लगा करके प्रदूषण को ख़त्म तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। ये हैं कुछ पौधे जिनको आप अपने घर में लगाते हैं, बहुत जगह मिल जाएंगे आपको लगे हुए, लेकिन आप इसका मतलब नहीं समझ पाएंगे कि ये क्यों लगाए जाते हैं। दूसरा नंबर, कुछ लोग समझते हैं कि ये केवल खूबसूरती के लिए लगाए जाते हैं। तो इन पौधों में खूबसूरती तो बहुत ज़्यादा नहीं होती है ऊपर से, लेकिन हाँ अंदर से इनमें बहुत बड़ी खूबसूरती है। उसी से हम आपको आज परिचय कराने वाले हैं। आज भारत का शायद ही कोई ऐसा कोई ऐसा शहर होगा जहां पर पोल्यूशन की समस्या ना हो, प्रदूषण ना हो। आईआईटी कानपुर की एक रिसर्च में एक बात सामने आ चुकी है कि यदि आपको वायु प्रदूषण की समस्या को ठीक करना है तो अपने घर में ये पांच पौधे लगाने चाहिए। और वो कोई जादू टोना वाला पौधे नहीं है, हकीकत में आप इनको देख सकते हैं। उनसे हम आपको परिचय करवाएंगे, उनकी फ़ोटो भी दिखाएंगे और उनको भी दिखाएंगे। पूरा वीडियो देखिएगा। एरिकमा पाम, इसे लिविंग रूम प्लांट भी कहा जाता है। हवा में फार्मल्डिहाइड, कार्बन डाई ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड जैसी जहरीली गैसों को सोख लेता है। अब इसकी फ़ोटो हम आपको अच्छे से दिखाएंगे। और साफ ऑक्सीजन देता है। घर में साफ ऑक्सीजन के विकास के लिए घर में कंधे की ऊंचाई तक के फोर एरिकेमा पाम पौधे लगाएं। इनकी पत्तियों को रोज़ साफ करें। इसको तीन से चार महीने में एक बार धूप में अवश्य रखें।
और चलिए अब हम इसका परिचय करा देते हैं। एरिका फार्म। एरिका फार्म जो हवा में उपलब्ध formaldehyde, carbon dioxide, carbon monoxide जैसी विषैली गैसों को पीता है। कौन सा है वो पौधा? ये आपके सामने उपस्थित है। इसको आप देखे होंगे, बहुत जगह आपको गमलों में देखने को मिल जाता है, लेकिन आप इसका मतलब कि सिर्फ खूबसूरती के लिए समझते होंगे, तो इतना ही नहीं है। एरिकिमा फार्म जो है ये कार्बन मोनोऑक्साइड जैसी विषैली गैसों को सोखने की क्षमता रखता है और शायद इसीलिए हमारे पूर्वज जो थे वो पौधों के बहुत प्रेमी हुआ करते थे। आजकल भी लोग प्रेमी हैं, लेकिन पौधों के नहीं, कुछ और चीज़ों के। दूसरा है मदर इन लाटंग प्लांट। इसको एक अन्य नाम स्क्रैच प्लांट और बेडरूम प्लांट भी कहा जाता है। इसकी सबसे ज़्यादा आश्चर्यचकित वाली बात यह है कि ये रात में भी कार्बन डाइऑक्सीजन को ऑक्सीजन में बदलता है, जबकि अन्य पौधे आप जानते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के माध्यम से दिन में ऑक्सीजन देते हैं और जबकि रात में उनकी प्रक्रियाएं कुछ अलग होती हैं, लेकिन ये पौधा रात में भी आपको ऑक्सीजन देता है। एक आदमी के लिए स्वच्छ हवा का इंतजाम करने के लिए घर के अंदर कमर की ऊंचाई या तीन फीट तक की कम से कम छः पौधे लगाने चाहिए। कितने आदमी के लिए? एक आदमी के लिए। यानी कि अगर आपके घर में तीन आदमी रहते हैं, मतलब तीन फैमिली है और कोई मेंबर है या फिर पांच हैं, तो पर मेंबर के हिसाब से आपको सिक्स पौधे लगाने होंगे। जैसे थ्री लोग हैं तो आप कम से कम एटीन गमलों में इसको रख दें घर में। ये आपके घर की हवा को बिल्कुल बहुत अच्छे से फिल्टर करता है। तो ये वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो जाए इसलिए इसको हम बहुत बड़ा नहीं करेंगे। आप कमेंट करके हमें बताइएगा, हम आपको फ़ोटो दिखा दे रहे हैं सभी पौधों की, और अगर आप कहेंगे तो हम आपको दूसरा पार्ट ज़रूर दिखाएंगे। दूसरा है मनी प्लांट। इसके बारे में आपने सुना होगा कि घर में लगाने से लक्ष्मी जी की कृपा बरसती है, तो लक्ष्मी जी सीधा सीधा ला करके आपके खाते में पैसा नहीं जमा करती हैं। इस पौधे की खासियत ये है कि यह आपके घर की जो प्रदूषण वाली वायु है उसको स्वच्छ करने में भूमिका निभाता है और जिसके कारण आपका पैसा डॉक्टर के पास नहीं जाता है और वो बच जाता है, मतलब इनडायरेक्ट रूप में आपको पैसा मिलता है, जबकि नगद पैसा नहीं मिलता है। इनकी पत्तियों को आप ध्यान से देख सकते हैं और आपको अक्सर ये गमलों में देखने को मिल जाएंगे। लेकिन ये गमले में लटके क्यों रहते हैं, लोग इनको लगाते क्यों हैं, इसके बारे में आप आज समझ गए होंगे। दूसरा, कॉलेज और इंस्टीट्यूट में देखिए, इन पौधों को खूबसूरती के लिए ऐसा लगता है कि लगाया जाता है, लेकिन ये पौधा जिसका नाम है गोल्डन पोथोस, आज तक आपको इसका नाम भी नहीं पता होगा। कमेंट करके बताइएगा कौन-कौन इसका नाम नहीं जानता था। इसको बोलते हैं गोल्डन पोथोस। गोल्डन पोथोस जो पौधा है ये गमलों में अक्सर आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन इसकी खासियत क्या है हम आपको अगले पार्ट में ज़रूर दिखाएंगे। अगला जो रंग बिरंगा पौधा आप देख रहे हैं ये सिर्फ फूलों की खूबसूरती के लिए नहीं लगाया जाता है, इसकी खासियत ऊपर से जितनी है उतना ज़्यादा अंदर से भी है। इसको कहते हैं गुलदाउदी। यह पौधा न सिर्फ खूबसूरती के लिए जाना जाता है बल्कि इंडोर पॉल्यूशन के खिलाफ सबसे कारगर भी है। हम इसके बारे में बहुत अच्छे से दिखाएंगे अगले पार्ट में। कमेंट करके बताइएगा अगर अगला पार्ट आप देखना चाहते हैं।
ऊपर दिखाए गए इन पौधों के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसे आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। हो ना हो ये बात तो बिल्कुल सच है कि पौधों में कुछ ना कुछ खासियत तो होती है, तभी तो हमारे पूर्वज पौधों के बहुत बड़े प्रेमी हुआ करते थे और एक एक व्यक्ति कम से कम हज़ारों पौधे लगाते थे। लेकिन आजकल लोग किस चीज़ के प्रेमी बन रहे हैं वो तो आप खुद ही देख रहे हैं। तो कमेंट करके अपने विचारों को अवश्य कमेंट करिएगा, लिखिएगा, अपनी राय दीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा और इन पांच पौधों को जो मैंने लगाया ये बताइएगा इसमें से कौन सा पौधा आपके घर में उपस्थित है या आपकी पड़ोसी के पास है या फिर आपके किसी हिती व्यवहारिक या फिर आपके करीबी मित्रों के पास है। तो बात समझ गए ना आप। मनी प्लांट का मतलब आज आप समझ गए होंगे कि डायरेक्ट बैंक अकाउंट में पैसे नहीं जमा होते हैं, क्या मिलता है, इनडायरेक्ट रुपए मिलते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किसके किसके घर में मनी प्लांट है। जहाँ तक हम उम्मीद करते हैं भारत में सौ में से आ, कम से कम चालीस परसेंट घरों में तो ज़रूर होगा मनी प्लांट। अक्सर लोग सोचते हैं कि भाई पैसे की आमदनी बढ़े, लेकिन करना कुछ नहीं चाहते हैं। चलते हैं फिलहाल, थैंक यू, अगले पार्ट में दिखाएंगे आगे।